बेसन के लड्डुओं को अगर घर पर ही बनाया जाए तो इन लड्डुओं का स्वाद काफ़ी बढ़ जाता है और इन लड्डुओं को बनाने में ज़्यादा सामान की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप चाहें तो इन्हें त्यौहार पर बनाएं या फिर प्रसाद में चढ़ाएं या फिर ऐसे ही बनाकर खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होते हैं ये लड्डू और इन्हें बनाना भी आसान होता है। तो चलिए इसे बनाते हैं। इन लड्डुओं को बनाने के लिए एक कटोरी मेज़रमेंट के लिए सेट कर लें, जिससे हम सारी मेज़रमेंट करेंगे। जैसे मैंने यहाँ पर जो बेसन लिया है वो एक कटोरी बेसन ले लिया है। वैसे लड्डुओं को बनाने के लिए थोड़ा मोटा बेसन यूज़ होता है, पर आपके पास जो भी बेसन हो उसको ले सकते हैं। अब जिस कटोरी से नाप कर बेसन लिया था उसी से चौथाई कटोरी नाप कर देशी घी ले लिया है। अब बेसन को भूनने के लिए एक कढ़ाई में दो चम्मच भरकर देशी घी अभी डालेंगे, बाकी घी को हम बाद में यूज़ करेंगे। जब घी पूरी तरह से मेल्ट हो जाए तब इसमें हम बेसन डालेंगे। ये जो मैंने बेसन यूज़ किया है वो महीन वाला बेसन है, मेरे पास यही था, मैंने इसी को यूज़ कर लिया है। अब इस महीन वाले बेसन से भी आपके लड्डू बहुत ही दानेदार बनेंगे। धीमी आंच पर बेसन को घी में हमें भूनना है। तेज आंच पर भूनने पर बेसन का कलर बहुत जल्दी चेंज हो जाएगा, बेसन कच्चा रह जाएगा। कच्चे बेसन से बने हुए लड्डू खाने में चिपकते हैं, इसीलिए बेसन को धीमी आंच पर चलाते हुए हमें भूनना है। इससे थोड़ा समय ज़्यादा लग सकता है, लेकिन जो आपके लड्डू बनेंगे वो काफ़ी अच्छे बनेंगे। महीन बेसन से भी आपके लड्डू काफ़ी दानेदार बनेंगे। इसकी एक ख़ास ट्रिक होती है, आपको आगे वीडियो में बताएंगे। बेसन अगर आपको सूखा लगे तो इसमें एक चम्मच देसी घी डालकर फिर से इसे भून लें। देसी घी से बने हुए लड्डुओं का स्वाद काफ़ी अच्छा होता है। जैसे ही बेसन भुनना शुरू होता है काफ़ी अच्छी सी महक आने लगती है। जब भी आप लड्डुओं के लिए बेसन को भूनें, इसमें कभी भी एक साथ सारा घी ना डालें, इससे बेसन लास्ट में गीला हो सकता है। थोड़ा पहले घी डालें और फिर बेसन को भूनें और फिर बीच-बीच में भूनते समय घी को डालते जाएं और बेसन को भूनते जाएं। अब इसी तरह से चलाते हुए धीमी आंच पर हमें बेसन को भून लेना है। ये आप देख सकते हैं कि बेसन हमारा पूरी तरह से भुन चुका है। अब इस बेसन को दानेदार बनाने के लिए इसमें पानी की छींटे मारेंगे और चम्मच से चला लेंगे। दो मिनट इसी तरह से चलाने के बाद फिर से इसमें पानी की छींटे मारेंगे और फिर से इसे चम्मच से चलाएंगे। इस प्रोसेस को हमें चार से पाँच बार करना है। इसी तरह से हमें दाने इसमें बना लेने हैं। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से इसमें दाने आए हैं। अब आप जान ही गए होंगे कि इस महीन बेसन से हम दानेदार लड्डू कैसे बना सकते हैं। ये देखिए बेसन हमारा पूरी तरह से भुन चुका है, इससे ज़्यादा हम इसको नहीं भूनेंगे। गैस को बंद करके इस बेसन को हम दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। इस समय जो बेसन है काफ़ी गर्म है, आपको इसमें दाने दिखाते हैं। ये देखिए, आप देख सकते हैं कि इसमें कितने छोटे-छोटे दाने आए हैं। बेसन इस वक्त गर्म है, इसमें हम चीनी या फिर बूरा डालेंगे तो ये पानी छोड़ देगा और लड्डू अच्छे से बनेंगे नहीं, इसलिए हल्के रहने पर ही इसमें हम चीनी डालेंगे।
अब इस समय बेसन हल्का सा गर्म है, आराम से छुआ जा सकता है। जिससे बेसन नापा था उस कटोरी से आधी कटोरी नाप कर इसमें चीनी या फिर बूरा आप इसमें डाल सकते हैं। मैंने आधा कटोरी चीनी को मिक्सी के जार में डालकर पल्स मोड पर चलाकर इसे दरदरा पीस कर इस बेसन में डाल दिया। इनको मिला लेंगे। अगर बेसन सूखा लगे तो इसमें आप घी डाल सकते हैं। इतना घी डालना है कि लड्डू बनने लगे, इस तरह से आप देख सकते हैं। अब इस बेसन में इतना भी घी ना डालें कि ये लड्डू बनाते समय लड्डू का शेप ना आए। आप देख सकते हैं इस तरह से हमें सूखा रखना है। अब इसमें चौथाई छोटी चम्मच हम इलायची पाउडर को डालकर मिक्स कर लेंगे। ये मैंने मिला लिया है। अब इसके हम लड्डू बनाएंगे। अब सेम साइज़ के लड्डू के लिए हमें एक चम्मच से एक या फिर दो चम्मच बेसन को हथेली में लेकर इस तरह से दबा दबा कर दोनों हाथों की उंगलियों से इस तरह से परफेक्ट शेप देना है, जिससे कि लड्डू हमारा गोल बने। अब इस तरह से देखिए मैंने लड्डू को बना लिया है, कितना परफेक्ट शेप आया है, गोल लड्डू बना है। अब इसको हम प्लेट में रखते हैं और बाकी लड्डू भी बना लेते हैं। अगर इस बेसन में ज़्यादा घी पड़ जाता तो ये बेसन गीला हो जाता और आपके लड्डुओं का शेप अच्छा न बनता। ताज़ा लड्डू अगर आप खाएंगे तो ये काफ़ी मुलायम होते हैं। अगर आप इनको आधा एक घंटे बाद खाते हैं तो ये काफ़ी अच्छे खाने में लगेंगे। सारे लड्डुओं को मैंने बना लिया है। इनके ऊपर मैंने पिस्ता को काट कर लगाया है। आप चाहें तो इसके ऊपर बादाम को या फिर काजू को भी काट कर लगा सकते हैं। ये आपका मन है कि आप इसको किस तरह से सजाना चाहते हैं। आपने देखा ही होगा इन लड्डुओं को बनाना कितना सरल है। अगर आप छोटी-छोटी टिप्स को फॉलो करते हुए इन लड्डुओं को बनाएंगे तो आपके लड्डू कभी बिगड़ेंगे नहीं और काफ़ी अच्छे बनेंगे। अब इस लाजवाब स्वाद वाले लड्डुओं की recipe को आप ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ज़रूर pasand ayegi।
ये recipe अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए।